नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। बिहार में आज एमएलसी चुनाव की पांच सीटों के परिणाम आ रहे हैं और इस वक्त की एक बड़ी खबर जो कोसी स्नातक निर्वाचन क्षेत्र से आई है, उसमें जदयू ने बड़ी बढ़त हासिल कर ली है। जो शुरुआती रुझान आ रहे हैं उसके अनुसार जो प्रथम वरीयता के मत मिले हैं उन मतों के हिसाब से कोसी निर्वाचन क्षेत्र से जदयू के संजीव कुमार ने एक बार फिर से बड़ी बढ़त हासिल की है और एक बार फिर वो एमएलसी बनने की अपनी राह को सुगम बनाने में करीब करीब बन चुके हैं। दरअसल जो कोसी में आज मतगणना का काम चल रहा है उसके बाद प्रथम वरीयता के जो मत आए हैं उसके अनुसार करीब 9000 वोटों के अंतर से संजीव कुमार ने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी भारतीय जनता पार्टी के रंजन कुमार पर बढ़त बनाई है। और आज ही वहां पे जो मतगणना का काम चल रहा है इसके लिए कोसी निर्वाचन क्षेत्र में बड़े स्तर पर जदयू के और भारतीय जनता पार्टी दोनों के कार्यकर्ता भाई वहां मतगणना केंद्र के बाहर डटे हुए हैं। और जदयू के जो उम्मीदवार हैं संजीव कुमार, उनके समर्थकों ने तो एक तरीके से कहा जाए तो वहां जश्न भी मनाना शुरू कर दिया है। और पांच निर्वाचन क्षेत्रों में जो चुनाव हुआ था उसके चुनाव परिणाम में जो सबसे बड़ी बात सामने आई है वह जदयू को एक सीट कोसी निर्वाचन क्षेत्र में करीब करीब अब मिलती हुई दिख रही है। दरअसल कोसी शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र से रंजन कुमार को भारतीय जनता पार्टी ने अपना उम्मीदवार बनाया था, जबकि जदयू के डॉक्टर संजीव कुमार सिंह यहां से उम्मीदवार थे। डॉक्टर संजीव कुमार सिंह पहले से भी यहां एमएलसी थे। कोसी शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र का विस्तार पूर्णिया, सुपौल, मधेपुरा, सहरसा, खगड़िया, मुंगेर, लखीसराय, शेखपुरा, जमुई, बांका, भागलपुर, कटिहार, अररिया और किशनगंज जिलों में फैला हुआ है। इस चुनाव में यहाँ से बारह प्रत्याशी थे और बारह प्रत्याशियों की किस्मत का फैसला मतदान मतदाताओं ने कर दिया है। मतदान के दिन यहाँ तिरासी फीसदी मतदान हुआ था और तिरासी फीसदी मतदान होने के बाद अब जो वहाँ पर आज मतगणना का काम चल रहा है उसके अनुसार संजीव कुमार ने वहाँ पे एक बार फिर से अपनी जो जीत की राह है वह करीब करीब सुगम कर ली है। प्रथम वरीयता के जो मत हैं उन मतों की गिनती अब अपने अंतिम चरण में पहुंच रही है। हालांकि अभी जो वहाँ के जिलाधिकारी हैं और जो वहाँ पे मुख्य निर्वाची पदाधिकारी हैं उनकी ओर से इस प्रकार की कोई पुष्टि नहीं की गई है कि कितने मतों से संजीव कुमार आगे चल रहे हैं। लेकिन संजीव कुमार ने अब जो भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार रंजन कुमार थे उनके ऊपर एक निर्णायक बढ़त हासिल कर ली है। तो पांच सीटों के जो एमएलसी के चुनाव हुए थे उसमें एक प्रकार से महागठबंधन के लिए पहली बड़ी खुशखबरी कोसी निर्वाचन क्षेत्र से आई है, जहां पर कोसी शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र से जनता दल यूनाइटेड के संजीव कुमार ने एक बार फिर एमएलसी बनने के लिए अपनी राह को सुगम बना लिया है और प्रथम वरीयता के मतों के हिसाब से वे अपनी बड़ी बढ़त की ओर आगे बढ़ रहे हैं। चुनाव परिणाम में आगे और क्या-क्या उलटफेर देखने को मिलते हैं और शेष अन्य निर्वाचन क्षेत्रों के क्या चुनाव परिणाम रहते हैं, हम आपको तमाम अपडेट्स बताएंगे। आप हमारे साथ बने रहें News4Nation पे।